नमस्कार विजार्थियों, आज हम मानव गूगोल की प्रकर्टि के बारे में जानेंगे, कि मानव गूगोल की प्रकर्टि क्या है? मानव गूगोल की अध्यन का मुठ्य बिंदु क्या है? यानि कि मानव भूगोल में हम किसका अध्यन करते हैं यह बार आपको यहां पर बताए जाएगे मानव भूगोल की प्रकृति में मानव भूगोल की प्रकृति में जो मानव भूद्रस से हैं मानव भूद्रस से हमें प्रत्वी पर जो भी मानव भूद्रस से दिखाई देते हैं उन सबका अध्यन मानव भूगोल के अंतरगत किया जाता है मानव भूद्रस से का मतलब है यहां पर मानव का सांस्क्रतिक वातावरण मानव का सांस्क्रतिक वात्तावरण उसमें जो कुछ भी हमें दिखाई देता है वो सब मानव भूल का अध्यन है उनका अध्यन मानव भूल की परकति में हमें करते हैं यानि कि मानव के द्वरा निर्मित आवास, सरकोएं, मानव के द्वरा रेल मार्गों का निर्माण, पुलों का निर्माण, प्रसी कारे भूमी, खेल के मेडान यानि कि मानव के द्वरा निक्वित जो भी सरंचना हमें दिखाई देती है वो सब मानव गोल की प्रकति के अंतरगत समाधित है वो उस सरंचना से समंदित अध्य फिर मानव गोल में हम करते हैं जैसे कि आवाष अज्वास हैं और रहे है आवाष मकान आजईवाष तो ऑ्वाष में आवअसों का मानव ने क्यों किया कब्र को है क्यों हैं इस परकार कि जो प्रसन है उन परस्नों को तर मानष भूल कि अंतरग्ध दिया जाता है जो मानष भूल की प्रकड़त दिया वने आवासों keen reply त्रकूपully क्यूं की है किया में उत्तर हो गया तो पिर Google उसका वर्ण बताएगी कि क्यों किया मानव ने कब किया यानि mean जब मानव ने जंगलों को छोड़ करके या अखेड का कारिय चोड़ करके करसी कारी करना प्रारभ किया तब से मानव में अदिवास पर इ्मान प्रारभ किया था तो इस तरह से जो मानव भोल की परकृती है, इसमें मानव से समंधिक जो मुद्दे है, मानव का जो सांस्कति वालता है उसी का अधिन होता है, लेकिन उस अधिन का विकास कब हुआ क्यों हुआ कैसे हो, आधी बातों को परस्तुत मानव भोल की परकृती में किया जाता है। तो आपको मानव निर्मित द्रस से दिखाई देते हैं, उन सब का अध्यन मानव गूगोल में किया जाता है प्रत्वी पर जो भी मानव निर्मित द्रस से दिखाई देते हैं, उन मानव निर्मित द्रस्यों का अध्यने मानव गूगोल के अंतरगत किया जाता है इसलिए मानव गूगोल का इसलिए मानव गूगोल का केंद्र बिंदू मानव को मानव को मानव है मानव का विकास कब क्यों कैसे हुआ आधी प्रस्मों को भूगोलिक द्रस्ती से या भूगोलिक द्रस्ती कौन से प्रस्तूत करना ही मानव गूगोल की प्रकति है मानव गूगोल की प्रकति में क्या आएगा तो देखो मानव गूगोल की प्रकति में प्रत्वी पर मानव निर्मित्र से दिखाई देते हैं उन सब का अध्यन मानव गूगोल के अंतर्गत किया जाता है इसी कारण से मानव ये किरिया कलापों को मानव भूगोल का केंद्र बिंदू माना लेया है या मानव भूगोल के अध्यन में मानव ये किरिया कलाप केंद्र ये बिंदू में इस्तित है मानव का विकास, कब हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ, आधी प्रसनों को भूगोलिक द्रस्टी कौन से प्रस्तूत करना ही मानव भूगोल की परकरती है यानि मानव के द्रस्ते हैं, एक कप विक्सित हुए, क्यों हुए, इनको भूगोल के द्रस्टी से प्रस्तूत करने का तरीका ही मानव भूगोल की परकरती है यह होगी अपकी मानव भूबोल की परकर्ति के बार आता है मानव भूबोल की साखाएं मानव भूबोल की साखाएं कि मानव भूबोल की साखाएं कोन कोन सी हैं तो देखो मानव भूबोल की साखाएं और बोतिक भूबोल की साखाएं अपने फस्ट वीडियों में बता चुका हूं इसके अत्रीक अपने पर फिर से मानव भूबोल की साखाएं वीडियों मानव भूबोल की पर्मुद साखाएं और ठीक भूबोल सामाजिक भूबोल चिकित सा भूगोर राजने तिक भूगोर आर्टिक भूगोर, समादिक भूगोर, चिकचक भूगोर, राजने तिक भूगोर, को यह हो जाएगी आपकी सांस करती सांस करतीक भूगोर, यह क्या है, यह मानव भूगोर की पर्लुख साथ खाये हैं आर्टिक भूगोर, समाजिक भूगोर, चिकिच्चा भूगोर, राजने तिक भूगोर और सांस करतीक भूगोर बूबूर यह दिये नाम ऐसे सिधे याद नहीं रहते हैं तो आप इनके जो फ़स्ट अक्सन है इनको जोड़ करके ट्रिक बना सकते हैं एक सुथर भी बना सकते हैं जैसे आसा ची रासा यह इसकी ट्रिक हो जाएगी आसा ची रासा यह प्रिक जापनेगी सी प्रिक बनेगी आसा ची रासा ऊह जाएगी डीकंस सामाघी कौला हे आसा ची रासा एक प्तिकृसे सामाधिक ची से टिकित्चा राज राजने इसांग्स प्रमुखका नश्याग्स ची प्रेंदों के और बनता है कि उनीस सो पीशिंब के दसक्रमंग क्यूंसर वो ये बनता है कि 1930 के दसक में मानव गुगोल की कौन कौन सी साखाओं का उद्धे हुआ क्यानि 1930 के दसक में मानव गुगोल की कौन कौन सी साखाओं सामने आई तो इसके लिए आप सुछवाती दो साखाओं के नाम लिख सकते हो क्योंकि उनी दो साखाओं का खुदेत अब से पहले 1930 के दसक में हुआ था वो आप ही हो जाएंगी आर्टिक गुगोल को और बूसरी हो जाएदी आपकी सामाजिक गुगोगो है आर्थिक गुगोल और समय जिंश्ट तेन दसल में इन दोनों गुगोल की सब्सक्राओं की हुआ था तो यह ओगे हमारी मानबगोल की परक्रति हैं दानेवाद झाल